Hi everyone, welcome back to Nafees healthcare. दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं, आपके साथ शेयर करने वाला हूं esomac टैबलेट के बारे में। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं esomac टैबलेट जो होती है सिप्ला कंपनी द्वारा मैन्युफैक्चर की जाती है, जो कि इसके एक स्ट्रिप में 15 गोली होती है, 15 टैबलेट होती है। इसके हम सॉल्ट के बारे में बात करें तो इसमें इसामप्राजोल होती है। इसामप्राजोल एक प्रोटॉन पंप इनहिबिटर क्लास की मेडिसिन होती है, जिसको पीपीआई इनहिबिटर भी बोलते हैं। ये 20 mg में भी आती है मार्केट में और 40 mg में भी, यानी कि मिलीग्राम में भी मार्केट में आपको मिल जाती है। दोस्तों, अब हम बात करेंगे esomac टैबलेट के यूजेस के बारे में, इसके बेनिफिट के बारे में। इसका पहला जो यूज होता है, अगर आपको एसिडिटी की ज़्यादा समस्या होती है, ऐसी कंडीशन में Doctor आपको देते हैं, क्योंकि जब एसिडिटी की समस्या होती है तो कई प्रॉब्लम होती है। आपको खट्टी डकारें आती है, आपको खाना ठीक से खाया नहीं जाता है, डाइजेस्ट नहीं होता है, सीने में जलन होती है, कई ऐसी प्रॉब्लम होती है। दोस्तों, एसिडिटी की प्रॉब्लम क्यों होती है? हमारे स्टमक में हाइड्रोक्लोरिक एसिड होती है, जिसको हाइड्रोक्लोरिक अम्ल भी बोलते हैं। इनका प्रोडक्शन, इनकी मात्रा ज़्यादा बढ़ने लगती है स्टमक में। हमारे H प्लस आयन की जो संख्या होती है वो ज़्यादा प्रोडक्शन होने लगती है। तो ऐसी कंडीशन में इस esomeprazole यानी कि esomac टैबलेट का यूज किया जाता है, दिया जाता है। ये जो esomac टैबलेट होती है, आपके पेट में जो HCl बनती है उसको डिक्रीज कर देती है, H प्लस आयन को, हाइड्रोजन आयन को ये ब्लॉक कर देती है, जिससे कि आपके स्टमक में एसिड जो होती है वो कम बनती है, डिक्रीज हो जाती है और आपको एसिडिटी से राहत मिलना शुरू हो जाती है। ये इसका पहला बेनिफिट हो गया। दोस्तों, esomac टैबलेट का दूसरा जो यूज होता है GERD में किया जाता है। GERD जिसको गैस्ट्रो इसोफेजियल रिफ्लेक्स डिजीज बोलते हैं। इस कंडीशन में आपके पेट में जो हाइड्रोक्लोरिक एसिड होती है ज़्यादा मात्रा में बनने लगती है और आपके पेट से जो हाइड्रोक्लोरिक एसिड होती है वो बैक फ्लो होने लगती है आपके आहार नली में, जिसको इसोफेगल बोलते हैं। आहार नली में जब आती है हाइड्रोक्लोरिक एसिड तो आपके जो आहार नली होते हैं उनको ये घाव पैदा करने लगते हैं, वहाँ छाले पैदा करने लगते हैं, जलन पैदा करने लगते हैं, जिसकी वजह से आप खाना खाते हैं या कुछ खाते पीते तो बहुत तेज़ी से जलन होती है। इसी कंडीशन में इस esomeprazole यानी कि esomac टैबलेट का यूज किया जाता है, GERD डिजीज में इसका यूज किया जाता है। ये इसका दूसरा बेनिफिट हो गया। इसका तीसरा जो बेनिफिट होता है एच पाइलोरी इन्फेक्शन में यूज किया जाता है। एच पाइलोरी इन्फेक्शन क्या होता है आप थोड़ा समझ लें। एच पाइलोरी इन्फेक्शन तब होता है जैसे आप बाहर की खान पीन करते हैं, दूषित जलपान करते हैं, कंटामिनेटेड फूड खाते हैं, तो ये बाहर से हमारे स्टमक में इंटर कर जाते हैं एच पाइलोरी बैक्टीरिया, जिसको हेलिकोबैक्टर पाइलोरी बैक्टीरिया बोलते हैं, फुल फॉर्म होता है। तो ये हमारे जो स्टमक की लाइनें होती हैं, एपिथेलियल जो सेल होती हैं हमारे पेट के अंदर, उनमें ये घाव पैदा करने लगते हैं। और इसके अलावा हमारे बॉडी में यानी कि हमारे जो स्टमक होते हैं वहाँ हाइड्रोक्लोरिक एसिड की प्रोडक्शन ज़्यादा होने लगती है, तब ये जो बैक्टीरिया होते हैं वहाँ की कोशिकाओं को खाने लगते हैं, क्षतिग्रस्त करने लगते हैं, जिसको आप छाले बोल सकते हैं कि स्टमक में हमारे छाले हो गए हैं। तो बहुत ज़्यादा पेन होता है, आप कुछ खाते पीते हैं बहुत ज़्यादा जलन होती है, कुछ खा पी नहीं पाते हैं। इवन यहाँ तक कि आपको इतना ज़्यादा सीरियस कंडीशन हो जाती है कि आपको बाहर से नल फीडिंग ट्यूब के द्वारा फ्लूइड दी जाती है, खान पीन दी जाती है, फीडिंग करा दी जाती है, इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट कर जाती है। तो ऐसी कंडीशन में एच पाइलोरी इन्फेक्शन में भी इसका यूज किया जाता है। दोस्तों जो एच पाइलोरी इन्फेक्शन होता है ये इसामप्रोजोल अकेला नहीं काम करता है, इसके लिए आपको और भी सपोर्टिव मेडिसिन दी जाती है, जैसे क्लेरिथ्रोमाइसिन हो गई, इसके अलावा एजिथ्रोमाइसिन हो गई, ये कॉम्बी पैक में आती है, इसके साथ दिया जाता है। दोस्तों अब हम बात करेंगे esomac टैबलेट यानी कि जो esomepreazole Tablets होती है इसके डोज के बारे में, इसको कैसे लेना है। जैसे अगर आपको एसिडिटी की समस्या होती है, ज़्यादा गैस की प्रॉब्लम होती है, तो ऐसी कंडीशन में आपको 20 एम जी जो टैबलेट होती है दिन में एक बार सुबह खाली पेट लेने की सलाह देते हैं, खाना खाने के एक घंटा पहले। चौदह दिन तक आप इसका यूज कर सकते हैं, इससे ज़्यादा यूज ना करें। अगर यूज करते हैं तो आप अपने Doctor से सलाह लेकर उनसे कंसल्ट करके ही इसका यूज करें। अगर आपको एच पाइलोरी इन्फेक्शन होती है या जी ई आर डी की समस्या होती है, ऐसी कंडीशन में आपको दिन में दो बार भी लेने की सलाह दे सकते हैं Doctor. तीन से चार सप्ताह तक इसको लेने की सलाह देते हैं। तो ये इसके डोज होते हैं। दोस्तों esomepreazole Tablets जो होती है इसका लॉन्ग टाइम यूज ना करें, क्योंकि इसके ज़्यादा लंबे समय तक यूज करने से आपके बॉडी में जो विटामिन बी ट्वेल्व होती है उसके एब्जॉर्प्शन को ये डिक्रीज कर सकता है, जिसकी वजह से आपके बॉडी में खून की कमी हो सकती है, आप एनीमिया के शिकार हो सकते हैं। इसके अलावा आपके अंदर इन्फेक्शन के चांस भी बढ़ सकते हैं अगर लॉन्ग टाइम इस esomepreazole Tablets का यूज करते हैं। साथ ही साथ आपके बॉडी में मैग्नीशियम की भी कमी हो सकती है। तो कोई भी दवा लेने से पहले आप अपने Doctor से कंसल्ट जरूर करें। कंप्लीट इंफॉर्मेशन esomac टैबलेट के बारे में उम्मीद करता हूं कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ। Have a nice day, bye bye, take care.